Hey everyone, welcome to Glam Up. क्या आपको पता है अविनाश जो Bigg Boss में फिलहाल नेगेटिव गेम प्ले करके अपना नाम बना रहे हैं, वो पहले कभी रियलिटी शोज का हिस्सा भी नहीं बनना चाहते थे। रियलिटी शोज से उन्हें बस इतना ही मतलब था कि वो उसमें एज एन एक्टर काम कर ले। अविनाश खुद कहते हैं कि वो जितने शांत और सीधे दिखते हैं वो उतने हैं नहीं, और उनके फ्रेंड्स उन्हें ज्ञानी बाबा बुलाते हैं क्योंकि अविनाश जहाँ भी जाते हैं वहाँ नॉलेज की बातें करने लगते हैं। फिर आज किस्मत उन्हें यहाँ कैसे खींच लाई, क्यों उनकी इतनी पॉजिटिव इमेज नेगेटिव की जा रही है? अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ के चैलेंजेस के बावजूद वो इस इंडस्ट्री में अपना पैशन बहुत अच्छे से बैलेंस करके कंटिन्यू कर रहे हैं। ज्यादातर डर्टी या नेगेटिव गेम खेलने का यही मतलब होता है कि यदि सीधी तरह से गेम हाथ में ना आ रहा हो तो घुमा फिरा के उसे जीत लिया जाए। बचपन में एयरफोर्स पायलट बनने की चाह रखने वाले और अपनी एक्टिंग से किसी टाइम लोगों की पसंद बने रहने वाले अविनाश कैसे हैं रियल लाइफ में और उनका एक्ट्रेस सुरभि ज्योति से क्या रिश्ता है, कैसे बनाई उन्होंने इस इंडस्ट्री में अपनी पहचान और इतने साल गायब रहने के बाद वो सडनली Bigg Boss का पार्ट कैसे बन गए। अविनाश सचदेव की लाइफ से जुड़ी ये सारी अनजानी बातें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, तो बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। बट उससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करके आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Avinash Sachdev का जन्म 22 अगस्त 1986 को मुंबई में हुआ था, पर उनकी परवरिश से लेकर स्कूलिंग बड़ौदा गुजरात में हुई। उनके फादर का नाम विजय कुमार सचदेव है और, और उनकी माँ का पूजा सचदेव। उनके दोनों पेरेंट्स ही काफी ज्यादा सिंसियर और बातों में कम टाइम वेस्ट करने वाले लोग हैं और केवल पेरेंट्स ही नहीं बल्कि उनके दादाजी भी नपी-तुली बात करके फोन काट दिया करते थे। अपनी फैमिली की ही तरह अविनाश में भी वही सिंसियरिटी है और वो भी थोड़ा चुप रहते हैं या रिजर्व नेचर के दिखते हैं, पर जो लोग उन्हें अच्छे से जानते हैं उनका कहना है कि अविनाश के बिना वो लोग बोर हो जाते हैं। यानी अविनाश के नेचर को लेकर सबके अपने अपने अलग अलग ओपिनियंस हैं। स्कूलिंग के दौरान उनका बचपन से सपना था कि वो बड़े होकर एयरफोर्स पायलट बनेंगे, बट क्योंकि उनके जल्दी स्पेक्स लग गए थे इसलिए उन्होंने वो सपना छोड़ दिया। फिर जब अविनाश बड़ौदा में थे तभी से उन्होंने अपने कॉलेज और स्टेट लेवल मॉडलिंग कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया था और मिस्टर बड़ौदा, मिस्टर यूनिवर्सिटी और मिस्टर गुजरात जैसे टाइटल्स भी अपने नाम किए थे और तभी से ही उनका इंटरेस्ट मॉडलिंग में जागने लगा। जब वो काफी यंग थे तभी वो अपने सपने पूरे करने मुंबई आ गए थे और उन्होंने अपना करियर एज अ मॉडल शुरू किया था। वो स्टार्टिंग में एक्टिंग करने में इंटरेस्टेड ही नहीं थे, यहाँ तक कि उन्होंने ग्लैडरैग्स मॉडल हंट में भी पार्टिसिपेट किया था क्योंकि वो मॉडलिंग फील्ड में आना चाहते थे। जब वो मॉडलिंग कर रहे थे तभी उन्हें एक्टिंग का ऑफर मिला और यहीं से उनके एक्टिंग जर्नी की शुरुआत हो गई। पर अविनाश सचदेव का करियर काफी डाइवर्स रहा है। टीवी शोज में एक्ट करने से लेकर रियलिटी शोज में पार्टिसिपेट करना और असिस्टेंट डायरेक्टर के रूप में बिहाइंड the scenes काम करना। इतना ही नहीं, उन्होंने एक्टर के अलावा वॉइस ओवर आर्टिस्ट के रूप में भी काम किया है और साल 2023 में उन्होंने अपनी आवाज धनुष की मूवी वाथी में उनके रोल के हिंदी डब्ड वर्जन में दी है।
पर अविनाश के करियर की शुरुआत किस तरह हुई अब ये जान लेते हैं। तो अविनाश को काफी यंग एज से ही फिल्म मेकिंग प्रोडक्शन में इंटरेस्ट था और इसीलिए सबसे पहले साल 2004 में हातिम शो से उन्होंने असिस्टेंट डायरेक्टर बतौर अपना करियर शुरू किया। तब वो सिर्फ 18 साल के थे। बाद में उन्होंने साल 2008 की मूवी रॉक ऑन में फरहान अख्तर को भी असिस्ट किया और साथ ही काफी टीवी कमर्शियल्स में भी वो काम करने लगे। इसके बाद साल 2006 में करम अपना अपना शो में उन्होंने एक कैमियो अपीयरेंस दिया, जिसके बाद सोनी टीवी के शो ख्वाहिश से साल 2007 में उन्होंने एक नेगेटिव रोल से अपने करियर की शुरुआत की थी और नेक्स्ट ईयर ही उन्हें अगला शो स्टार प्लस का किस देश में है मेरा दिल ऑफर हुआ, जिसमें अगेन उन्हें एक नेगेटिव रोल में कास्ट किया गया। इस शो में वो डबल रोल में देखे गए थे, पर उन्हें पहचान मिली साल 2008 के जी टीवी के टीवी शो छोटी बहू से और उनका देव का कैरेक्टर व्यूअर्स को काफी पसंद आया। वैसे इस शो का ऑफर मिलते टाइम अविनाश नन्ही परी नाम के एक शो में काम कर रहे थे और जब उन्होंने इस शो का नाम सुना था तब वो ये शो विमेन सेंट्रिक समझकर इस रोल के लिए ना करने वाले थे, बट जब उन्हें पता चला कि शो की स्टोरी काफी यूनिक है तब उन्होंने इस शो को हाँ बोल दिया। इस शो के दौरान ही वो रुबीना दिलैक के साथ रिलेशनशिप में आए थे, पर शो एंड होते होते दोनों ही सेपरेट भी हो गए। एक इंटरव्यू में रुबीना ने कहा था कि उन्हें पास में चीटिंग का शिकार होना पड़ा था। अब ये इशारा अविनाश पर था या कहीं और, ये तो आपको भी पता होगा, तो आप ये कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। वैसे रुबीना दिलैक से ब्रेकअप के बाद साल 2015 में अविनाश ने इस प्यार को क्या नाम दूं शो में उनकी को स्टार रही शामली देसाई से शादी कर ली, पर उनका रिश्ता दो साल में ही टूट गया। जिसके बाद साल 2019 में उन्होंने पलक पुरवानी से एंगेजमेंट की, पर उनसे भी इनका रिश्ता कुछ ही टाइम में टूट गया। पलक ने इस बारे में कहा था कि अविनाश ने उन्हें चीट किया था और बाद में उनका रिश्ता बनाए रखने के लिए काफी गिड़गिड़ाए भी थे, पर बाद में फिर से जब उन्होंने पलक को चीट किया तो उन्होंने अविनाश से रिश्ता तोड़ने का सोच लिया था और तभी से अविनाश और उनकी बिल्कुल भी नहीं बनती। खैर, छोटी बहू शो में कुछ साल काम करने के बाद वो स्टार प्लस के एक और शो इस प्यार को क्या नाम दूं सीजन टू में श्रेनु पारेख के अपोजिट देखे गए थे। इस शो में उन्होंने श्लोक अग्निहोत्री का रोल प्ले किया था और ये शो उनके एक्टिंग करियर के टॉप शोज में से एक रहा और उन्हें इस रोल के लिए टर्की से भी काफी फैन फॉलोइंग मिली है। इस शो के बाद अविनाश कबूल है सीजन फोर में अरमान राजा शेख के रोल में देखे गए। इन सभी शोज के अलावा वो बालिका वधू, मैं भी अर्धांगिनी और, और नच बलिए में पलक पुरस्वानी के साथ नजर आए थे, पर इस शो के बाद वो सालों तक स्मॉल स्क्रीन से गायब हो गए। टीवी में काम करने के अलावा अविनाश सचदेव ने वेब सीरीज सूरज और सांझ में भी काम किया, जिसमें उन्होंने विवेक का रोल निभाया था। पर अचानक से टीवी स्क्रीन से गायब हो जाने की वजह ये थी कि वो और पलक मिलकर अपना एक रेस्टोरेंट चला रहे थे, बट कोविड की वजह से उनका रेस्टोरेंट डेढ़ साल में ही बंद हो गया था और उन्हें अपना घर और कार तक बेचनी पड़ी और उनकी सारी सेविंग्स तक खत्म हो गई। मेंटली वो इस सिचुएशन को झेलने लायक भी नहीं बचे थे और उन्हें लगातार एंग्जाइटी अटैक्स भी आने लगे थे, बट उन्होंने खुद ही बिना किसी थेरेपी के खुद को ठीक कर लिया। बट उसके बाद उन्होंने दो मूवीज साइन भी की थी, बट वो नहीं बन सकी और इस तरह उनके करियर के तीन साल वेस्ट हो गए। और शायद यही वजह रही कि जब Bigg Boss OTT season two से उन्हें ऑफर आया तो उन्होंने इसमें आना ही ठीक समझा और वो नेगेटिव गेम इसलिए खेल रहे हैं जिससे वो लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव कर सके और अपना करियर और लाइफ फिर से बचाकर ट्रैक पर ला सके।
और वैसे उनका एक यूट्यूब चैनल भी है मॉन्क टेल्स बाय Avinash Sachdev के नाम से, जिसमें वो अपने ट्रैवलिंग व्लॉग्स शेयर करते हैं। वैसे तो अविनाश को फ्री टाइम नहीं मिलता, बट यदि मिलता है तो वो उस टाइम लॉन्ग ड्राइव्स पर जाना पसंद करते हैं। उन्हें दूसरे एक्टर्स की तरह हॉलीडे वाले दिन सोना पसंद नहीं है और टीवी शोज से ज्यादा उन्हें मूवीज देखना पसंद है, और वो इसलिए क्योंकि वो मूवीज को एक एक्टर के पर्सपेक्टिव से नहीं बल्कि एक डायरेक्टर के पर्सपेक्टिव से देखना पसंद करते हैं। और इसीलिए फ्यूचर में वो बॉलीवुड मूवीज तो नहीं बट कुछ डिफरेंट करने का मन रखते हैं और शायद बिहाइंड द कैमरा वो अपना करियर एस्टेब्लिश करे। लास्टली एक्ट्रेस सुरभि ज्योति उनकी काफी अच्छी दोस्त है और उन्होंने ही अविनाश से इंस्टाग्राम पर रेगुलरली पोस्ट डालने को एडवाइस किया था और इसीलिए अविनाश आज जो भी कुछ सोशल मीडिया पर एक्टिव है वो उन्हीं के एडवाइस की वजह से है और इसीलिए वो उन्हें बहुत अच्छी दोस्त और को स्टार मानते हैं। तो ये थी एक छोटी सी life story Avinash Sachdev की लाइफ से। आपका क्या मानना है Avinash Sachdev के बारे में? क्या वो सच में चीटर है या फिर प्यार के मामले में थोड़ा अनलकी रहे हैं? कैसे लगते हैं वो आपको? आप अपना ओपिनियन कमेंट जरूर करें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मैं फिर आऊंगी एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ। Till then stay connected, be happy.
मेरे कब तक चले इन्हीं में तो मेरी। वही है।